Hello and welcome to your channel AsTheyLikeIt. क्या आपको पता है Indigo ऑपरेटेड एक एयरक्राफ्ट ने किशनगढ़ में कल एक लैंडिंग की है जिसमें इस्तेमाल किया गया है India का अपना सैटेलाइट बेस्ड ऑगमेंटेशन सिस्टम जिसका नाम है गगन। और क्या आपको पता है कि गगन सिस्टम क्या है? और क्या आपको पता है सैटेलाइट बेस्ड ऑगमेंटेशन सिस्टम क्या होता है? तो आइए जानते हैं पूरी खबर। सैटेलाइट बेस्ड ऑगमेंटेशन सिस्टम क्या होता है? सैटेलाइट बेस्ड ऑगमेंटेशन सिस्टम जो होता है ये वाइड एरिया ऑगमेंटेशन सिस्टम है जो प्रोवाइड करता है augmented accuracy and integrity to global navigation satellite signals, जैसे कि जीपीएस के सिग्नल्स हो गए। इसके साथ SBAS provide करता है improved service availability over a wide area और ये मोर रिलायबल नेविगेशन सर्विस देता है rather than GPS alone. और इस ट्रायल लैंडिंग के साथ India शुमार हो गया है उन चार कंट्रीज़ में से जिनके पास SBAS है, और वो कंट्रीज़ हैं यूएस, जापान, यूरोप और अब हो गई है India. इसके अलावा भी कुछ कंट्रीज़ जो हैं जो अपने SBAS systems को डेवलप कर रही हैं, जैसे चाइना कर रही है बाइदू सिस्टम, साउथ कोरिया कर रही है Korea augmentation satellite system, Russia develop कर रही है system for differential corrections and monitoring, और ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड कर रहे हैं south positioning augmentation network SPAN. अगर इसी भाषा में समझें तो SBAS जो है ये एक ऐसा नेविगेशन सिस्टम है जो एक्यूरेसी बढ़ाता है नेविगेशन टूल्स की, जैसे कि जीपीएस है उसकी एक्यूरेसी बढ़ाता है SBAS system. Aircraft operators के लिए इसका मतलब ये है कि पायलट जो हैं वो अपने एयरक्राफ्ट को कम स्मॉलर एयरपोर्ट्स में या स्मॉलर एयर स्ट्रिप्स में लैंड कर सकते हैं using this navigation. Director general of civil aviation ने डेडलाइन दी थी जुलाई 1 2021 को कि ऑल इंडियन रजिस्टर्ड एयरक्राफ्ट जो हैं उनके पास गगन कंप्लायंट इंस्ट्रूमेंट्स होने चाहिए, जो कि मोस्टली एयरक्राफ्ट्स ने कंप्लाई कर दी थी। ओनली एक्सेप्शन इसमें है बोइंग 787 एयरक्राफ्ट जो कि एयर India और एयर विस्तारा यूज़ कर रहे हैं। आइए अब समझते हैं कि गगन सिस्टम क्या है। गगन सिस्टम जो है वो उसमें ग्राउंड स्टेशंस हैं। कहाँ कहाँ हैं? दिल्ली में, गुवाहाटी, कोलकाता, अहमदाबाद, तिरुवनंतपुरम, बेंगलुरु, जम्मू एंड पोर्ट ब्लेयर। और ये प्रोवाइड करते हैं augmentation to the GPS navigation signals. ये सारे के सारे जो रेफरेंस स्टेशंस हैं ये स्ट्रैटेजिकली लोकेटेड हैं, जिस तरीके से कि ये जीपीएस के जो सैटेलाइट डेटा है उसको कलेक्ट करें पूरी कंट्री का स्ट्रैटेजिकली। और उसके बाद ये सारा का सारा जो डेटा है ये मास्टर कंट्रोल सेंटर जो है बेंगलुरु वहाँ पे भेज दिया जाता है, जहाँ पे कि मैसेज जनरेट होते हैं रिगार्डिंग करेक्शंस। जो भी सिग्नल्स में एरर होती हैं उनके करेक्शन के मैसेजेस वहाँ पे जनरेट होते हैं। उसके बाद ये करेक्टेड मैसेजेस जो हैं वो अपलिंक से भेज दिए जाते हैं और उसके बाद जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स के थ्रू ये ब्रॉडकास्ट किए जाते हैं। और जो एयरक्राफ्ट हैं जिनके पास जीपीएस रिसीवर्स हैं वो इन इंफॉर्मेशन को रिसीव करते हैं और इस कारण से उनका डेटा जो होता है मोर एक्यूरेट हो जाता है। आइए अब इसको हम एक डायग्राम से समझते हैं कि India के जैसे आपको देख रहे हैं रेफरेंस स्टेशंस हैं, ठीक है। इन रेफरेंस स्टेशंस के ऊपर देखिए आप, India की तीन जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स हैं जो कि गगन सिस्टम का पार्ट हैं, जी सैट एट, जी सैट टेन और जी सैट फिफ्टीन। ये बेसिकली ब्रॉडकास्ट करेंगी सिग्नल्स को, ठीक है। मास्टर कंट्रोल सेंटर जो आप देख रहे हैं ये बेंगलुरु में है और ये सारे के सारे मैसेजेस जो करेक्शन के मैसेजेस है ये भेज देता है ऊपर सैटेलाइट्स पे, ठीक है। और फिर ये सैटेलाइट जो हैं उनको ब्रॉडकास्ट करती हैं और जो एयरक्राफ्ट है, जैसे यहाँ पे एयरक्राफ्ट है उसके पास जीपीएस सिग्नल भी आ रहे हैं और साथ ही साथ ये ऑगमेंटेड सिग्नल भी आ रहे हैं, तो उसके पास एक बेटर और करेक्टेड डेटा आ जाता है जो कि अकेले जीपीएस इस्तेमाल करने से नहीं मिल पाता है। इसी कारण से सैटेलाइट बेस्ड ऑगमेंटेशन सिस्टम जो है वो इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। यहाँ पे ये बात ज़रूर जान लें कि जो गगन है वो डेवलप किया गया है इसरो और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ India द्वारा। गगन India का first satellite based global positioning system है जो कि इसरो की जी सैट सैटेलाइट पर रिलाई करता है। गगन बेसिकली एक interoperable satellite based augmentation system है और ये India को एक फोर्थ नेशन बताता, बनाता है आफ्टर यूएस, यूरोप और जापान, जिनके पास SBAS system है। यहाँ पे ये भी ज़रूर जान लें कि जो गगन है वो अकेला ऐसा SBAS system है जो कि इक्वेटोरियल रीजन को भी कवर करता है। India ने ये भी अनाउंस किया था कि गगन सिस्टम की सर्विसेज जो हैं वो सार्क मेंबर स्टेट्स को भी अवेलेबल कराई जाएंगी। साथ ही आपको ये भी पता होना चाहिए कि गगन सिस्टम की वजह से जो एक्यूरेसी है जीपीएस सिग्नल्स की वो अप टू थ्री मीटर्स हो जाती है। आइए अब देखते हैं कि बेनिफिट्स क्या हैं गगन के। गगन के मेजर बेनिफिट्स हैं, first improved efficiency, second direct routes बताता है ये, तीसरा इंक्रीज फ्यूल सेविंग होती है क्योंकि डायरेक्ट रूट्स पता चलते हैं, और फोर्थ सिग्निफिकेंट कॉस्ट सेविंग होती है कंपनीज़ को। आइए अब जानते हैं कि डिफरेंस क्या है जीपीएस और गगन के बीच में। जीपीएस बेसिकली एक सैटेलाइट सिस्टम है जो कि पोजीशन का डेटा देता है, वहीं गगन जो है वो ऑगमेंटेशन सिस्टम है जो कि ऑगमेंट करता है जीपीएस के सिग्नल्स को और उसको एक्यूरेट कर देता है ज़्यादा और उनकी इंटीग्रिटी बढ़ा देता है। India के गगन सिस्टम में तीन इंडिजीनियस जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स हैं, उनका नाम है जी सैट एट, जी सैट टेन और जी सैट फिफ्टीन। यहाँ पे ये भी जान लेना ज़रूरी है कि एविएशन सेक्टर में तो गगन के फ़ायदे हैं ही हैं, साथ ही साथ मैरीटाइम सेक्टर में भी वो नेविगेशन में हेल्प करता है और वहीं एक्यूरेट Land ट्रांसपोर्ट में भी हेल्प प्रोवाइड करता है। तो ये थी हमारी कवरेज रिगार्डिंग गगन और ये एग्ज़ाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि India फोर्थ ऐसी कंट्री बन गई है। तो अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें, वहीं इंस्टाग्राम और टेलीग्राम से जुड़ें अगर आपको फ्री पीडीएफ और फ्री नोट्स चाहिए। Thank you.